सब्सक्राइब कीजिए Prathamesh Jyotish channel को ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
आज के वीडियो में हम आपकी राशि के अनुसार आपकी विवाह की आयु क्या होगी, आपकी विवाह किस दिशा में होगा और आपके इष्ट देव कौन है आदि इन सभी बातों के बारे में बताएँगे। और अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा तो इसका कारण क्या है ये भी बताएँगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए।
आज की वीडियो में बात करेंगे हम मकर राशि के विवाह की। तो जिन भी व्यक्तियों का नाम वो भा भी भू से शुरू होता है तो उनकी मकर राशि मानी गई है। मकर राशि का जो स्वामी होता है वो शनि होता है। ये पृथ्वी तत्व की राशि होती है और ये चर राशि है। इनके इष्ट देवता हनुमान जी और शिव जी होते हैं। अगर बात करें हम मकर राशि के विवाह के वर्ष की तो इनका विवाह 21 वर्ष से शुरू हो जाता है इनके विवाह का योग, और 24 से 30 वर्ष की आयु में इनके विवाह की होने की प्रबल संभावना होती है। तो विवाह का इनका जो वर्ष होते हैं वो 24 से 30 वर्ष होते हैं और ये 21 वर्ष से इनके विवाह का योग शुरू हो जाता है। मकर राशि के जो व्यक्ति होते हैं, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की, उनके जो विवाह के जो महीने होते हैं वो अप्रैल, मई और जून के जो महीने होते हैं साल के, उसमें विवाह के प्रबल योग बनते हैं। तो लड़का हो या लड़की हो ये मायने नहीं रखता और इन महीनों में इनका आम तौर पर विवाह हो जाते हैं। और जो मकर राशि होते हैं उनका स्वामी शनि होता है, शनि की दिशा पश्चिम होती है। तो ज़्यादातर इनका जो विवाह होता है वो पश्चिम दिशा में ही होता है। आमतौर पर देखा जाए तो इनका विवाह 21 से शुरू होकर 24 या 30 वर्ष तक हो ही जाता है, लेकिन अगर इसमें विवाह नहीं होता है, विवाह में कोई कठिनाई आती है, तो फिर आप अपनी कुंडली दिखाएं। उसमें जो आपका सप्तम भाव है, जो विवाह का भाव माना जाता है, वहाँ पर शनि का जो प्लेसमेंट हो सकता है। अगर सप्तम भाव में शनि वक्र हो, नीच का हो, मारक हो, या फिर शनि की साढ़े साती या ढैया चल रही हो, तो ये विवाह में परेशानियां उत्पन्न कर देती हैं। अगर सप्तम भाव में राहु या सूर्य या मंगल स्थित हो तो, तो भी ये यहाँ समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो अगर ऐसा है तो आप हनुमान जी की पूजा करें, क्योंकि शनि के जो इष्ट देव हैं वो शिव और हनुमान है। तो आप शिव जी की पूजा करें, हनुमान चालीसा का नित्य पाठ करें, मंगलवार का व्रत करें तो आपके बिजनेस, नौकरी या फिर विवाह के संबंध में जो भी इस योग के कारण समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं वो अवश्य दूर होंगी। अगर आपकी भी शनि की गलत प्लेसमेंट है या शनि की जो प्रकोप है, दोष है, उस, उससे, उसकी वजह से आपके कार्यों में कठिनाई आ रही है तो आप शनि के मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रो सा शनैः नमः इस मंत्र का जाप करें। अगर ये आपको कठिन लगता है तो आप ओम शन शनिश्चरे नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। ये जाप अगर तेईस हजार बताया गया है, इस इस जाप को करते हैं तो शनि से संबंधित जो समस्याएं आपको आ रही हैं वो आपकी दूर हो जाएंगी। इसके अलावा आप शनि हनुमान जी की पूजा करें और काले तिल शिवलिंग पर अर्पित करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके जो शनि के संबंधित समस्याएं वो ज़रूर दूर होंगी। मकर राशि में जो शुभ रत्न बताया गया वो नीलम होता है। आप नीलम को धारण कर सकते हैं, लेकिन किसी योग्य ज्योतिषी की सलाह के बगैर इसे धारण ना करें और अपनी कुंडली को दिखाकर ही धारण करें, वरना ना करें। क्योंकि अगर आप बिना दिखाए धारण कर लेते हैं तो बहुत से लोग होते हैं कि मकर राशि है या कुंभ राशि है तो नीलम पहन लेते हैं, लेकिन ये आपके ज़रूरी नहीं है कि आपकी कुंडली में आपको सूट करे, तो बिना दिखाए धारण करें, वरना ना करें तो अच्छा रहता है। हाँ, आप एक शमी की लकड़ी होती है, उसे चांदी की अंगूठी में जड़वा कर मिडिल फिंगर में पहन सकते हैं। ये आप बिना किसी से पूछे या किसी को बिना कुंडली दिखाए भी पहन सकते हैं, अन्यथा नीलम को बिना दिखाए धारण नहीं करना चाहिए। आशा है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपकी जिज्ञासाएं शांत हुई होगी। अगर ऐसा है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।